ये देखिए, लग रहा है ना एकदम बाजार जैसा, एकदम बाजार जैसा। आज मैं इससे बाजार जैसे स्टाइल में इसको सर्व भी करूँगी। और ये दिल्ली का फेमस Popcorn momos जो बहुत ही आसान बन जाता है और सच में यकीन नहीं करेंगे, बहुत झटपट मैंने बनाकर तैयार किया है और खाने में तो वाह क्या लाजवाब टेस्ट है। तो चलिए हे एवरीवन, welcome करती हूँ Preeto Ki Easy Recipes में। तो सबसे पहले यहाँ पे हमने लिया है कुछ सब्जियाँ। तो जैसे कि हमने यहाँ पे पत्ता गोभी लिया है, गाजर लिया है, प्याज लिया है और लहसुन अदरक लिया है। तो इन सबको क्या करूँगी, अच्छे से साफ़ कर लूँगी, क्लीन कर लूँगी और क्लीन करने के बाद इसको जो है मैं चॉपिंग कर लूँगी। तो यहाँ पे जैसे जो वेज नॉन वेज बनता है ना, उसमें पत्ता गोभी ज़रूर डलता है, प्याज और गाजर, और बहुत लोग शिमला मिर्च भी डालते हैं, बट हमने यहाँ पे एक शिमला मिर्च भी ले लिया है। तो बस यहाँ पे हमने ढेर सारा लहसुन ले लिया है। और लहसुन ना जो चटनी का काम करता है ना, सबसे ज़्यादा टेस्ट लहसुन का ही आता है जो मार्केट में हम च, मतलब चटनी खाते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमने ले लिया है, सारे सब्जियों को अच्छे से वॉश कर लेंगे और उसके बाद इसको हम बहुत आसान तरीके से बताएंगे जो आपको सच में इजी लगेगा और आप रोज़ ही बना के खा सकते हो। मेरा मन करता है ना कि मैं सच में एक ठेला लगा लूँ। तो यहाँ पे हमने गाजर को जो है छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है और उसके बाद यहाँ पे शिमला मिर्च ले लेंगे और इसको मैं चॉप कर लूँगी। ये बहुत आसान तरीका है, बढ़िया तरीका है, बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगता और सबसे ज़्यादा टाइम की बचत हो जाती है। तो यहाँ पे देखिए गाजर और शिमला मिर्च को हमने चॉप कर लिया है। अब यहाँ पे लेंगे एक पत्ता गोभी। पत्ता गोभी ज़रूर डालें, इससे टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। तो यहाँ पे जो दिल्ली के जैसे मतलब मार्केट जैसे मैं बना रही हूँ, एकदम बढ़िया महंगे से महंगे जो ठेले पे आपको momos मिलता है ना, वो एकदम उसी तरीके से बनाऊँगी। तो यहाँ पे फटाफट से हमने जो है पत्ता गोभी भी चॉप कर लिया है, प्याज भी चॉप कर लिया है और अलग से हमने लहसुन अदरक हरी मिर्च को चॉप कर लिया है। और इसको मैं जूसी फ्लेवर में बनाऊंगी, बिल्कुल भी इसका पानी नहीं निकालूंगी क्योंकि पानी निकाले से, से एकदम ना सूखा सूखा बनता है momos. तो जूसी फ्लेवर में Popcorn momos जो है बनाते हैं। तो यहाँ पे हमने बटर ले लिया है, कढ़ाई में डाल दिया है। अब क्या करेंगे, लहसुन अदरक प्याज जो हमने चॉप किया था वो डाल देंगे और लहसुन को थोड़ा सा भून जाने देंगे। जब लहसुन बढ़िया सा मतलब ब्राउन कलर हो जाए ना, तब इसमें हम प्याज डालेंगे। प्याज को भूनना नहीं है, सबको एक साथ में डाल देना है। गाजर, शिमला मिर्च, पत्ता गोभी सबको एक साथ में प्याज को मतलब सबको डाल के अब क्या करेंगे, इसको मीडियम फ्लेम पे करके इसको लगातार चला लेंगे। अब इसका जो पानी आप निकाल देते हो ना, पानी में इतने सारे न्यूट्रिशन होते हैं जो एकदम उसका तत्व ख़त्म हो जाता है।
तो चलिए जब तक वहाँ पे मसाला सॉरी स्टफिंग मेरा भुनेगा तब तक यहाँ पे चटनी के लिए तैयारी कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पे तीन टमाटर लिया है, आधा हमने प्याज लिया है और उसके बाद साथ में लेंगे दो हरी मिर्च और ढेर सारा लहसुन और दो टुकड़ा यहाँ पे अदरक का। और सबसे जो इंग्रेडिएंट्स ख़ास ट्रिक्स है ये है, डेढ़ चम्मच हमने यहाँ पे लिया है कॉर्न स्टार्च। इससे जो आपका जूसी बनेगा ना momos और साथ में जो चटनी एकदम शीशे की तरह झलकती है ना, एक मार्केट वाले इसमें कॉर्न स्टार्च डालते हैं। तो यहाँ पे हमने जो है सब्जियाँ अच्छे से जब भुन जाए तो यहाँ पे हमने तीन चम्मच कॉर्न स्टार्च डाल दिया है और इसको अच्छे से घोल लेना है, डायरेक्ट नहीं डालना है गाइस, नहीं तो ये ना गुलटिया जाता है, यानी कि इसमें चंक्स पड़ जाते हैं। डाल देना है, इससे जो आपकी बाइंडिंग बनेगी ना एकदम परफेक्ट बनेगी। तो देखिए हमने यहाँ पे भून लिया है और जब अच्छे से भुन गया है सब्ज़ी तो अब चलिए चटनी बना लेते हैं। तो चटनी भी एकदम मार्केट जैसा ही बनाएंगे, एकदम मतलब लगेगा ही नहीं कि आप घर का बनाकर खा रहे हो। तो यहाँ पे हमने आधा ग्लास पानी डाला है, उसके बाद प्याज डाल देंगे, टमाटर डाल देंगे और साथ में यहाँ पे हम डाल देंगे दो टुकड़ा अदरक का और उसके साथ में ढेर सारा लहसुन डाल देंगे और उसके बाद यहाँ पे हम डाल देंगे नमक। नमक ज़रूर डाल देना, कच्चा नमक मत डालना, पका लेना मतलब पानी में डाल के। अब यहाँ लेंगे शिमला मिर्च, इससे जो टेस्ट भी आएगा बढ़िया और कलर इसी से आता है शिमला मिर्च से। जो मार्केट में बनाते हैं लोग ना उसमें देगी मिर्च का इस्तेमाल करते हैं। अगर आपके पास साबुत तो शिमला मिर्च है तो वो डाल दीजिए। लास्ट में हमने यहाँ पे दो ठे हरी मिर्च डाल दिया है क्योंकि शिमला मिर्च तीखा नहीं होता है, सॉरी काश्मीरी मिर्च। और उसके बाद जो हमने स्लरी बनाया था कॉर्न स्टार्च का वो डाल देंगे। इससे क्या होता है ना, गाढ़ा हो जाता है, जो हमारी चटनी का फ्लेवर होता है ना एकदम शीशे की तरह और एकदम गाढ़ा गाढ़ा बनता है। तो यहाँ पे डाल के अच्छे से एक दो उबाल आ जाने देना है। उसके बाद गैस के फ्लेम को ऑफ करके इसको रख देंगे ठंडा होने के लिए। तो जब तक हमारी चटनी की मतलब डो सॉरी जो चटनी का वो है वो ठंडा हो जाएगा तब तक यहाँ पे हम लगा लेते हैं आटा। तो यहाँ पे हमने मैदे का यूज़ किया है। अगर आप मार्केट जैसा बनाना चाहते हो तो मैदे ले लीजिए या फिर आप गेहूं के आटे से भी बना सकते हो। गेहूं के आटे से भी बहुत परफेक्ट बनता है। मैंने देखा है जहाँ महंगे एरिया में मिलता है ना तो वहाँ गेहूं के आटे में ही भी देते हैं, मैदे वाले आटे में बहुत कम मिलता है, लेकिन मैदा वाला का स्वाद जो है थोड़ा अच्छा लगता है। तो बस इसमें कुछ भी नहीं डालना है, ना नमक, अजवाइन, तेल, कुछ भी नहीं डालना है। सिंपल आपको पानी डाल के मैदे को गूँथ लेना है। तो इस तरह से गूँथ लेंगे। अब इसको क्या करेंगे, दस मिनट के लिए रख देंगे।
इधर हमारी चटनी ठंडी हो गई है और इसके बाद अब इसको हम ग्राइंड कर लेते हैं। तो ये देखिए जो हमने कॉर्न स्टार्च डाला था ना, एकदम गाढ़ी हो गई है। और ये हमारी फटाफट मार्केट वाली चटनी मतलब मोमो की चटनी बनके तैयार। ये चटनी आप ना एक महीने तक स्टोर करके रख सकते हो अगर आप घर पे बनाते हो तो। तो यहाँ पे हमने जो है थोड़ा सा और बढ़िया मतलब चटकदार बनाने के लिए हमने यहाँ पे थोड़ा सा मिक्स हब डाल दिया है, मतलब ऑर्गेनो और चाट मसाला, और एक ढक्कन हमने यहाँ पे विनेगर डाला था गाइस। वो विनेगर ना मेरा स्किप हो गया है। विनेगर से जो स्वाद आता है ना एकदम चटनी वाली जो बाहर की एकदम उसी की तरह आती है। तो चटनी हमारी बन चुकी है। अब यहाँ पे हम जो है स्टफिंग हमारा ठंडा हो गया है, तो यहाँ पे क्या करेंगे, हम आधा पनीर डालेंगे। अगर आपके पास पनीर है तो डाल दीजिए, नहीं तो वो स्किप कर दीजिए। सब्जियों का भी बहुत बढ़िया बनता है, लेकिन थोड़ा सा अगर पनीर डाल देंगे ना तो इससे टेस्ट आपका एकदम रिच वाला आएगा। तो यहाँ पे देखिए हमने आधा जो है पनीर कद्दूकस कर लिया है और ये अच्छी से स्टफिंग जो है सूख गई है। तो यहाँ पे पनीर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और देखिए इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है, जबकि मैंने बहुत ज़्यादा इसको जलाया भी नहीं था, हल्का सा बस भुना था मीडियम टू हाई फ्लेम पे करके। और ये जो इस तरह से momos बनता है ना, सच में बहुत जूसी बनता है, बहुत टेस्टी लगता है खाने में। तो यहाँ पे देखिए हमारा आटा सेट हो गया है। अब क्या करेंगे, बहुत सारा बनाने के लिए जैसे आप बाज़ार में बनाते हैं ना, तो इसी तरह से बनाते हैं। क्या करते हैं, चकई बना लेते हैं मोटा मोटा। इस तरह से जब चकई बना लेते हैं तो उसको खूब बड़े बड़े बेल लेते हैं। बहुत लोग उसको छोटी छोटी लोई बेल के बनाते हैं, बहुत लोग उसको बड़े आकार में रोटी की तरह बेल के उसके बाद कटिंग करके बनाते हैं। तो मैं आज momos, मतलब इतना मज़ा आ रहा था भरने में momos को, मैं आपको दिखाऊंगी। बहुत ही आसान है, बहुत मतलब आसान ट्रिक है जो आप फटाफट से भर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए हमने बेल लिया है और रोटी देखिए एकदम पतला होना चाहिए, क्योंकि ये मैदा है ना, तो स्टीम होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो थोड़ा सा पतला रोटी से भी पतला बेल लेना है, क्योंकि मैदा जो होता है लचीला होता है। और उसके बाद ग्लास की कटिंग से छोटी छोटी टिक्की बना लेंगे। और चलिए यहाँ पे स्टफिंग भर के एक दिखाते हैं। तो इस तरह से क्या करना है आपको ना, अंगूठे के बीचों बीच में जो है सब्जियों को इस तरह से दबाना है और एक साइड का जो है मतलब सिकोड़ना है और एक साइड का प्लेन रखना है। और बस फटाफट से इस तरह से आप जो है बना सकते हैं। तो देखिए कितनी परफेक्ट जो है momos ये बनके तैयार हुआ है। तो अभी मैं एक और बना के तुम्हें दिखाऊंगी ताकि आसान लगेगा बनाने में। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से अंगूठे के बीच में सब्जियों को दबा लेना है, एक तरफ चुन्नट डालना है और दूसरी तरफ इसको प्लेन करना है। तो मैं यहाँ पर दो तरीके से बनाई थी, बनाने में बड़ा मज़ा आ रहा था। तो देखिए इस तरह से बना लेना है। ये देखिए मैंने दूसरा साइड भी बना लिया।
अब क्या करेंगे, यहाँ पे पानी जो है रख लेंगे एक कढ़ाई में। अगर आपके पास momos स्टीम है तो सबसे बेस्ट है, लेकिन ये बहुत बढ़िया तरीका है। तो यहाँ पे हमने दो गिलास पानी डाल दिया है, एक चम्मच हमने तेल डाल दिया है। इससे शाइनी बनेंगे हमारे momos. जो बाज़ार वाले होते हैं ना, इसमें पानी में थोड़ा सा वो तेल डाल देते हैं, इससे चमकदार बनता है। यहाँ पे हमने दूध की छन्नी ले लिया है इस तरह से। अब क्या करेंगे, इसको ब्रश में लगा मतलब तेल लगा के इसको बढ़िया से पूरा प्लेट में लगा देंगे। इससे क्या होगा ना, हमारा जो momos होता है ना, नीचे से चिपकेगा नहीं। और बस मैं इसी तरह से momos, इडली, बहुत मतलब फरे इसी तरह से आप लोग मेरी वीडियो में देखते होंगे, मैं इसी तरह से बनाती हूँ और बहुत फटाफट से बनकर तैयार होता है। तो यहाँ पे हमने हल्का सा तेल जो है ऑयल मतलब ब्रशिंग कर दिया है। इससे जो हमारी चमकदार momos बनेगी ना, देखने में बहुत खूबसूरत लगेगा। और यकीन नहीं करेंगे, इतने मतलब रिच बने थे, इतने टेस्टी बने थे कि मुझे खुद ही विश्वास नहीं हो रहा था। और यहाँ पे देखिए हमने इसको ढक के कोई भारी तली का चकला इस तरह से रख दीजिए। इससे क्या होगा ना, भाप बाहर नहीं निकलेगा और बहुत जल्दी से स्टीम हो जाएगा, टाइम नहीं लगेगा। तो देखिए एक मैं और बना रही हूँ यहाँ पे फटाफट से। मैं मतलब बनाने में इतना मज़ा आ रहा था कि मैं बनाते जा रही थी, बनाते जा रही थी। तो एक बैच हमने रख दिया है, अब दूसरा बैच तैयार कर रही हूँ। तो ये देखिए 20 मिनट लगे हैं। एक बार मैंने बीच में चेक किया था, उसके बाद फिर जो है अब मैं फाइनल चेक कर लिया है क्योंकि ये बहुत बढ़िया से पक चुका है। अब इसको हम स्ट्रीट स्टाइल जो है परोसेंगे। तो इस तरह से ही देते हैं ना प्लेट में, सिल्वर प्लेट में इस तरह से निकालते हैं, बहुत अच्छा लगता है। और ऊपर से हरी धनिया डाल दो, एकदम रिच फ्लेवर का आपका momos और lal chutney बनके तैयार थी। ये देखिए गाइस, सच में मुंह में पानी आ गया। मैं इस वीडियो को <laughs> एडिट कर रही थी। आप ज़रूर बनाना मेरे तरीके से। फटाफट से आप आधे घंटे में बहुत सारा momos बनाकर तैयार कर सकते हो। और ये हमारी momos बनके तैयार। तो चलिए मैं यहाँ पे एक खा के दिखाती हूँ। गाइस अगर वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। सब्सक्राइब करके तब मेरी वीडियो को देखना। अच्छा लगे तो एक लाइक कर देना, नहीं हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। और सच में इतनी अच्छी बनी थी, आप ज़रूर बनाना, आपको बहुत पसंद आएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट recipe में। Bye bye, take care, please like share and subscribe करना ना।